नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKCLASSES में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, मेंस के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है, भारत म्यांमार संबंध। हाल ही में म्यांमार के राष्ट्रपति द्वारा जो यात्रा की गई, इन यात्रा के बाद जो कुछ नए कयास लगाए जा रहे हैं उनके बारे में जानेंगे। इसके अलावा यह भी जानेंगे कि चीन जो है भारत और म्यांमार के बीच में जो समस्या उत्पन्न कर रहा है उसे भी जानेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसे अच्छे से तैयार करें। इसका PDF आपको हमारे TELEGRAM चैनल पर मिल जाएगा। दोस्तों इसके अलावा BPSC MAINS के कई सारे क्वेश्चन हम लोगों ने कवर किया है और आप लोगों ने उसे बहुत सराहा है। जिन भाइयों ने उसे नहीं देखा है आप मेंस की प्लेलिस्ट में ज़रूर जाके देखें, निश्चित ही सारी जो प्रश्न जो उसमें लिखे गए हैं आपको अच्छे से समझ में आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक भारत म्यांमार संबंध। देखिए दोस्तों, भारत म्यांमार के संबंध जो हैं ये सालों से चलते आ रहे हैं। इन संबंधों में ऐतिहासिक, जातीय, सांस्कृतिक और धार्मिक संबंध जो हैं, सभी प्रकार के संबंध जो हैं निहित हैं, क्योंकि हमारा म्यांमार के साथ संबंध काफ़ी पुराना से है। तो सभी प्रकार का जो संबंध हो सकता है, जातीय, धार्मिक इत्यादि चल रहा है। भगवान बुद्ध की भूमि के रूप में भारत जो है म्यांमार के लोगों के लिए एक तीर्थ स्थल रहा है। आपको पता होगा म्यांमार में जो है बौद्ध धर्म मानने वालों की संख्या ज़्यादा है। देखिए, भारत और म्यांमार के बीच मित्रता की शुरुआत जो है ये ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप 1951 में हुई और इस शुरुआत के बाद जो पहले, पहला जो सबसे बड़ा कदम जिसके बाद जो घनिष्ठता आई ये था 1987 में तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी की यात्रा। राजीव गांधी ने जब 1987 में म्यांमार की यात्रा की, उसके बाद दोनों देशों के बीच में जो है संबंध में और घनिष्ठता आ गई। अब देखते हैं इस यात्रा के बाद जो है दोनों देशों के बीच समय-समय पर कई जो है द्विपक्षीय यात्राएं जो है होते रहे हैं और वर्तमान में भी जारी हैं। देखते हैं भारत म्यांमार के बीच कुछ महत्वपूर्ण समझौते हुए हैं, इन्हें जानना जरूरी है और इसे जो है पॉइंट वाइज में लिखा गया है ताकि आप इसे अच्छे से समझ सकें और इस तरह से लिखने से, लिखने से आप जो है कई सारे महत्वपूर्ण पॉइंटों को कम समय में सारी बातें कम शब्दों में भी लिख सकते हैं। देखते हैं क्या-क्या समझौता है। देखिए, मणिपुर के इम्फाल और म्यांमार के मांडले के बीच बस सेवा, ये दोनों देशों के बीच समझौता हुआ है। इसके अलावा पलेतवा जोरिनपुई सड़क को पूरा करने हेतु जोर। ये जो पलेतवा जरनपुई सड़क जो है इसे पूरा करने के लिए जो है दोनों देशों के द्वारा जोर दिया जा रहा है। यह सड़क जो है महत्वपूर्ण बंदरगाह जो है सितवे बंदरगाह, उसको जो है पूर्वोत्तर भारत से जोड़ता है, जोड़ेगा। इसके अलावा देखिए तामू मोरे और रिहवदार जोखवतार में दो लैंड बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट खोले जाएंगे। अगला जो समझौता महत्वपूर्ण किया गया है देखिए तामू पॉइंट पर इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट निर्माण हेतु भारत द्वारा म्यांमार को सहयोग किया जा रहा है। तामू पॉइंट पर जो चेक पॉइंट बनेगा इसके लिए भारत म्यांमार को सहयोग दे रहा है। वहीं देखिए म्यांमार में भारत के रुपे कार्ड लॉन्च करने हेतु सहमति बनी। आपने करंट अफेयर्स में कुछ दिन पहले ही पढ़ा होगा। तो भारत जो है म्यांमार में अपना रुपे कार्ड, रुपे कार्ड जो है इसे लॉन्च करेगा। इसके लॉन्च करने से म्यांमार की अर्थव्यवस्था में तेजी आएगी और अगर ये रुपे कार्ड म्यांमार में चलता है तो भारत के लिए जो है व्यापार पर्यटन इसमें भी सुगमता आएगी। वहीं देखिए मेडिकल रेडिएशन इक्विपमेंट के तौर पर भारत म्यांमार को भावाट्रॉन टू सौंपेगा और यह जो है उपकरण जो है कैंसर के इलाज में सहायक है। वहीं देखें अगला जो समझौता हुआ है म्यांमार के रखाइन प्रांत में, जो कि एक विद्रोही के तौर पर या चीन के इशारों पर सालों से कार्य करते आ रहे हैं, इन विद्रोह को दबाकर वहां पर स्थिरता बहाल करने में भी भारत जो है सहयोग करेगा। तो इतने महत्वपूर्ण समझौते जो हैं भारत ने म्यांमार के साथ किए हैं। अब देखते हैं भारत के लिए म्यांमार की क्या महत्ता है, भारत जो है म्यांमार के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। तो इस कड़ी में हम देखेंगे म्यांमार देखिए दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया के बीच जो है ये सेतु का कार्य करता है और इस लिहाज से ये भारत के लिए जो है उपयोगी है। भारत म्यांमार के साथ लगभग 1600 किलोमीटर की भूमि जो है ये साझा करता है और इसी क्रम में पूर्वोत्तर के चार राज्य, ध्यान रखें आप, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये चार राज्य जो हैं म्यांमार के साथ जो है अपनी सीमा साझा करते हैं। और इन चार राज्यों या पूर्वोत्तर के राज्यों के आर्थिक बदलाव हेतु म्यांमार का भी सहयोग आवश्यक है। इसलिए भी जो है म्यांमार भारत के लिए महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है और करता है।
अब देखिए, हाल के दिनों में म्यांमार और चीन के बीच संबंधों में जो है घनिष्ठता आई है। इन संबंधों से जो है देखिए भारत पर क्या असर पड़ सकता है उसे भी जानेंगे। देखिए, दक्षिण एशिया में चीन की बढ़ती शक्ति जो है ये भारत के लिए एक चिंता का विषय है। क्यों चिंता का विषय है तो ध्यान रखें, क्योंकि एशिया में चीन का अगर कोई सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी है तो वो अपना देश भारत है। चीन समझता है कि भारत जो है एक, भारत ही एक ऐसा देश है जो उसको पछाड़ सकता है, इसलिए वह जो है भारत के पड़ोसी देशों पर अपनी नज़रें गड़ाए है। अब देखिए, भारत और म्यांमार के बीच में जो है कई प्रकार के समझौते हुए हैं। इन समझौतों में अगर देखा जाए तो चीन म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर और दोनों देशों के बीच 33 द्विपक्षीय समझौते हुए हैं और ये समझौते जो भारत म्यांमार के बीच हुए ये वाकई में भारत के लिए चिंताजनक है। इन समझौतों के जरिए चीन जो है फिर से सिल्क रूट को खड़ा करना चाहता है, इसलिए उसकी लगातार कोशिश रहती है कि भारत के पड़ोसी देशों पर अपना प्रभाव जमाकर भारत पर दबाव डालना। देखिए, चीन म्यांमार के जरिए जो है हिंद महासागर के निकट पहुंचकर अपने प्रभाव को बढ़ाने की कोशिश में लगा रहता है और लगा हुआ है। इस क्रम में अगर आप देखा जाए, देखें अगर आप जैसे श्रीलंका में जो है बंदरगाह का निर्माण कराना, नेपाल में जो है अलग-अलग तरह के निर्माण कार्य, पाकिस्तान में अलग-अलग निर्माण कार्य, तो ये जो है चीन के कराने के पीछे जो है साजिश है कि भारत को चारों तरफ से दबाव बनाना। इसी क्रम में देखिए, चीन ने जो है म्यांमार के बंदरगाह के जरिए जो है क्यापो बंदरगाह के जरिए भारत के पूर्वी तट पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा करके अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। वह जो है धन का लालच देकर भारत के नज़दीक सीमावर्ती इलाकों में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहता है। देखिए, भारत के पड़ोसी देशों की घनिष्ठता यदि चीन से बढ़ती है तो भारत के लिए यह स्थिति जो है सुरक्षा के लिहाज से, अर्थव्यवस्था और आपसी सहयोग के लिहाज से सभी रूपों पर असर डाल सकती है। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए अगला क्या समस्या हो सकता है। कहता है कि भारत म्यांमार सीमावर्ती इलाकों में अवैध घुसपैठी, जाली नोट, ड्रग, मानव तस्करी, ये सब जो है लगातार जो है होता आ रहा है और इसके पीछे कहीं ना कहीं जो है चीन जिम्मेवार है। और इन सब कारणों से अर्थव्यवस्था पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जो कि देश के हित के लिए गलत है। तो म्यांमार में चीन का प्रभाव ज़्यादा ना बढ़े, इसके लिए भारत ने अपनी ओर से कई महत्वपूर्ण उपाय किए हैं। इन उपाय के बारे में भी जानते हैं। देखिए, भारत द्वारा जो है लुक ईस्ट पॉलिसी पर विशेष बल दिया जा रहा है, दिया गया भी है, ताकि भारत के पड़ोसी देश जो हैं इन पर चीन जो है अपना प्रभाव ना बढ़ा सके। म्यांमार से घनिष्ठ संबंध हेतु दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास इम्बैक्स आयोजित किए जाते रहे हैं, किए जाते हैं। ध्यान रखें, इम्बैक्स प्रीफेक्ट है, किन दो देशों के बीच होता है? भारत और म्यांमार के बीच, ध्यान रखें आप। अगला जो भारत का प्रमुख कार्य किया गया है भारत द्वारा, ये देखते हैं, सांस्कृतिक संबंधों में सुधार हेतु बगान शहर के आनंद मंदिर का जीर्णोद्धार और क्षतिग्रस्त पैगोड़ा की मरम्मत में भारत ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। कहीं ना कहीं म्यांमार की जो धार्मिक स्थिति है उस लिहाज से उनका झुकाव भारत की ओर ज़्यादा है। वहीं देखें, प्राकृतिक की जो आपदा होती है, इस आपदा के समय में, इस आपदा के दौरान भारत ने म्यांमार की हर संभव सहायता की है और आगे भी करने हेतु तत्पर रहेगा भारत। भारत द्वारा सीमा पर व्यापार और वाणिज्य के लिए के एम टी टी पी पर कई महत्वपूर्ण कार्य किए जा रहे हैं। इसके अलावा देखिए, भारत और म्यांमार के द्वारा ऑपरेशन सनराइज का भी आयोजन किया जाता है, किया गया है और इस ऑपरेशन के द्वारा जो सीमावर्ती या तटवर्ती इलाके हैं, इनमें जो है घुसपैठियों की या विद्रोहियों की कमर तोड़ी जा रही है और इसमें भारत जो है म्यांमार के साथ पूर्ण रूपेण खड़ा होकर उसकी स्थिति सुधारने में उसका सहयोग कर रहा है। तो दोस्तों, भारत म्यांमार संबंध में इतने महत्वपूर्ण फैक्ट्स हम लोग लिख सकते हैं। उम्मीद है आपको सारी बातें समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें। इसके अलावा आप कई सारे मेंस के वीडियो देख सकते हैं। लगातार आप बने रहें। धन्यवाद।